पॉर्णिंग चिर्वेट आज हम क्लास UKG में हिंदी में बच्चों एक कहानी सुनने जा रहे हैं यह कहानी सुनकर आप लोग को बहुत अच्छा भी लगेगा बच्चों और साथ में ही आप इससे कुछ शिक्सा भी लेंगे, सिखेंगे भी कुछ इससे तो यह कहानी है बच्चों एक आलसी लड़का के बारे में इस तहानी में बच्चों उस लड़के के इस चित्र में देखेंगे उसके पिताजी हैं और उसके माताजी हैं यह दोनों एक गाओं में रहते हैं और उस गाओं में उसके पिताजी खेतों में काम करते हैं बच्चों उसी खेतों से काम करके वो अपने घर का गुजर बसर करते हैं घर को चलाते हैं और उनका बेटा भी साथ में रहता है लेकिन उसका बेटा जो है बच्चों बहुत ही लेकिन इसका बेटा बिलकुल भी उनकी मदद नहीं करता है तम यहां इस चित्रों में देंगे बच्चों छोग activities पिता जी अचानक खेट पर काम करने जाते हैं, तो उनके पिता जी के पैरों में सापने काट लिया, तब उसके पार उसके पिता जी, इस चित्र में देखी बच्चो, वो काफी बीमार रहने लगे, हमेशा वो बीमार रहते थे, फिर उन्हें बहुत चिंता होने लगी, कि मैं इतना बिमार रहता हूं, तो मेरा घर कैसे चलेगा, हम लोग कैसे खाएंगे, रहेंगे, तो उन्हें काफी चिंता होने लगी, उन्होंने क्या किया, बचो एक दिन अपने बच्चे को बुलाया, अपने बेटे को बुलाया, और बुलाकर बोला, बेटा, मैं तो अब बिमार रहता हूं, तो हमारा घर कैसे चलेगा, क्यों नहीं बेटा तुम खेट पर जाते हो और काम करो, तो बेटा बोला, नहीं पिता जी मुझसे बिल्कुल भी नहीं होगा, मैं नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि बेटा तो आलसी था, वो तो करना ही नहीं चाहता था, तो उसके साफ और बुला कर बोला, बेटा, तुम्हें पता है, हमारे खेतों में धन गाड़ा हुआ है, पर मैं क्या करूं बेटा, मैं तो बिमार हूँ, मैं तो नहीं निकाल सकता, क्यों नहीं बेटा, तुम ही जाकर उसे निकाल लो, क्योंकि अगर हम नहीं निकालेंगे, तो किसी और के हाथों में लग जाएगा तो फिर हमें नहीं मिलेगा यह सुनकर बेठा के मन में लालच आ गया उसे देखिए इस चित्र में देखिए बच्चो उसके मन में लालच आ गया वो सोचने लगा अरे धन मिलेगा यह सोचकर वो क्या हुआ तयार हो गया पिता जी से बोला हां पिता के लिए जो खेतों में गया काम के लिए उसे बहुत मैनत किया खेत को पुरा पुरी तरह से खोदा पर उसे कहीं भी धन नहीं मिला कहीं धन नहीं मिला फिर उसे सोचा कि यहां तो कोई धन ही नहीं है और मैंने इतना सारा खेत को पुरा खोद दिया है अब मैं क्या करूं तो फिर उसोचा कि चलो इसमें मैं बीज डाल देता हूँ, तो उसने बीज को डाल दिया, जब उसने बीज डाला, फिर कुछ दिनों के बार, उस बीज से बच्चे क्या हो गया, खेत में पूरे धान भर गए हैं, इस चित्र में देखिए, खेतों में पूरे धान आ गए हैं, पूरे खेत भर गए हैं, यह देखकर वो लड़का बहुत खुश हो गया, अरे, खेतों में धान आ गए हैं, तब उसने सोचा, कि जब खेतों में धान हैं, तो क्यों नहीं मैं इस धान को ही बेच दूँ, और बेचकर मुझे से काफी सारे पैसे मिल जाएंगे, उसने क्या किया, खेतों धान को गाली में रखा, और चला गया शहर की ओब, वहाँ जाकर उसने धान को बेचा, और बेचकर उसे बहुत सारे पैसे मिल गया, उन पैसों को लेकर, वो अपने पिताजी के पास गया, और बोला, पिताजी, आपने तो बोला था धान, खेतों में तो धन है, लेकिन वहाँ तो कोई भी धन नहीं है, पिताजी, लेकिन मैंने कुछ मैनत कर लिया, उस मैनत के द्वारा मैंने धान उगा लिये, और उगाकर मैने उस ध्वान को बेचकर जो पैसे लाए है तो यह सुनकर पिताजी बहुत जोर जोर से हसने लगे बहुत खुश हो गया वो वो हसने लगे बोले, अले बेटा यही तो वो धन है जो तुम लाए हो क्योंकि जानते हो बेटा जुद मैंने तुम्हें कहा था कि धन है खेतों में वो मैंने तुमसे जूट बोला था बेटा मैं चाहता था कि तुम मेहनत करो काम करो इसलिए मैंने तुमसे यह जूट बोला था और देखो क्या हुआ बेटा तुम गया खेतों में काम किये धन उग किया है पिता जी अपसे मैं रोज आपके कामों में हाथ बठाऊंगा आपके साथ मेहनत करूंगा पिता जी यह सुनकर पिता जी और बेटा दोनों बहुत खुश हो गए और उस दिन से बेटा रोज अपने पिता जी के साथ खेतों में काम करने लगा तो यह कहानी से बच्चो यह कहानी से आप लोगो क्या सिक्षा मिलती है बचो, यही सिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी आलसी लड़का नहीं बनना है, आलसी बच्चा नहीं बनना है, अब यह सा अपने माता और पिता की कामों में हाथ बठाना है, और साती सा दूसरों की कामों में भी हाथ बठाना है, तो यह कहानी जरूर आप लोग को अच्छी लगी होगी बच्चो इस कहानी से जो आपने सीखा है वही अपने जीवन में आपको करना है वैसे ही बच्चे आपको बनना है बच्चो